नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग बात करने वाले हैं ऐसे ही राज्य जहां के मुद्दे हमेशा ही किसी न किसी कारण में चर्चे में रहते हैं। आप सही समझ रहे हैं, हम बात करने वाले हैं बिहार राज्य की, जहां कुछ दिन पहले ही स्टेट का रिजल्ट और एडमिट कार्ड को लेकर सरकार और कैंडिडेट में गर्मा-गर्मी का माहौल बना हुआ है। कैंडिडेट का नाम ऋषिकेश कुमार है, जो जहानाबाद के रहने वाले हैं। रिजल्ट में कैंडिडेट का नाम ऋषिकेश कुमार ही लिखा गया, लेकिन फोटो south actress की है। स्टेट रिजल्ट के सर्टिफिकेट पर south की actress की फोटो लगाने के कारण टीचर एबिलिटी टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद भी उनका भविष्य अब खतरे में है। ऋषिकेश कुमार ने बताया कि 2019 में शिक्षक स्टेट परीक्षा के लिए उसने भी ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया था। रजिस्ट्रेशन तक सब कुछ सही था, लेकिन एडमिट में एक south actress anupamaparmeswaram की फ़ोटो लगी हुई थी। इस बात को लेकर ऋषिकेश ने कई बार बिहार बोर्ड में संपर्क कर इसको सुधारने की कोशिश की, परंतु बोर्ड की ओर से परीक्षा में किसी दूसरे डॉक्यूमेंट्स या परीक्षा में शामिल होने की बात कहकर दी। इस मामले के सामने आने पर राज्य सरकार ने भी संज्ञान ले लिया और जांच करने का आदेश दिया। वहीं बिहार बोर्ड ने बयान जारी किया कि अभ्यर्थी को स्वयं परीक्षा का फॉर्म फिलअप करनी थी और फॉर्म फिलअप करते समय उसने south actress की फोटो अपलोड कर दी। उसे मौका सुधारने का कई बार मौका मिला, लेकिन ऋषिकेश ने यह जानबूझकर सुधार नहीं किया। अभ्यर्थी ने बिहार बोर्ड की छवि धूमिल की। ऐसे में बिहार बोर्ड द्वारा ऋषिकेश कुमार की एसईटी 2019 के अभ्यर्थी को रद्द कर सकता है। अब देखने वाली बात यह होगी कि राज्य सरकार और बिहार बोर्ड द्वारा क्या निर्णय लिया जाता है। इस तरह की रेगुलर अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर रोज़ डेली कंटेंट आते रहते हैं, तो आपको हर जॉब की न्यूज़ की अपडेट इस चैनल पे आपको मिल जाएगी। Thank you.